तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है why was Adela happy to see the gift left by the peddler. जो पैडलर है यानी जो राहगीर था, जो सामान बेचता था इधर उधर घूम घूम कर, उसने गिफ्ट छोड़ के गया था एडला के लिए। वाई वॉज एडला हैप्पी, तो हैप्पी क्यों हो गई थी वो, खुश क्यों हुई थी उसके गिफ्ट के देखने के बाद। As soon as Adela open the package, जैसे ही एडला ने क्या किया था, जो पैकेज था वो खोला था, ऑफ the gift, gift का, the content came into view, और जो कंटेंट आया हुआ था उसके अंदर, she found a small rat trap. उसके अंदर क्या था, एक छोटा सा Rattrap था। Rattrap मतलब क्या होता है, चूहादानी। चूहादानी उसने दिया था with three wrinkled ten kroner notes, जिसके अंदर क्या था, तीन नोट डले हुए थे, बिल्कुल मुरझाए हुए, रिंकल्ड थे। रिंकल्ड का मतलब क्या होता है, जिसमें झुर्रियाँ पड़ गई हों, यानी मुड़े तोड़े ऐसे हुए थे। Notes and letter addressed to her, और उसके लिए एक लेटर भी दिया गया था, किसके लिए, जो एडला थी उसके लिए। The peddler wanted to be nice in return. अब जो पैडलर था वो चाहता था, तो वांट का सेकंड फॉर्म लगी वांटेड, तो peddler wanted to be nice, वो अच्छा बनना चाहता था, यानी एक अच्छा इंसान बनना चाहता था। इन रिटर्न, उस रिटर्न में, बदले में, as she had been so nice to him all day long, क्योंकि उसने उसके साथ बहुत अच्छा बर्ताव किया था। एडला ने जब जान लिया था कि हाँ भाई ये चोर है, इसने चोरी की हुई है और ये हमारे घर पे आके रह गया, ये मेरे पिता का जो दोस्त है वो नहीं है, उसके बाद भी उसने क्या किया था, उसके साथ अच्छा बर्ताव किया था। तो उस अच्छे बर्ताव के प्रति उसे एक अच्छा खुद का अपना जो रवैया था उसने वो भी अच्छा किया और उसके लिए एक गिफ्ट छोड़ कर गया। He did not want her to be embarrassed, वो इसको एक एम्बेरस्ड नहीं करना चाह रहा था। एम्बेरस्ड का मतलब क्या होता है, शर्मिंदा करना। उसे शर्मिंदा नहीं करना चाह रहा था। At the Christmas season by a thief, कि क्रिसमस के त्यौहार पर जिसने इस इंसान को घर पे रखा, कि एक उसने चोर को घर पे रखा और उसने चोरी करके उनके घर को उसको और भी ज़्यादा एम्बेरस्ड यानी शर्मिंदा महसूस कराया। इसीलिए उसने क्या किया, ना तो चोरी की और अपनी तरफ से गिफ्ट छोड़ कर गया और एक अच्छा इंसान भी बन गया। ठीक है, तो इसीलिए जो एडला थी वो क्या हो गई थी, खुश हो गई थी कि मेरी जो अच्छाई है उसकी वजह से क्या हो गया, कम से कम एक इंसान बदल गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, why did the peddler sign himself as a Captain Von Stale. अब जो पैडलर है उसने कैप्टन वॉन स्टेल के साइन क्यों किए, आप लोग बताइए मुझे क्यों किए उसने। Why did the peddler sign himself as a Captain Von Stale, जो छोड़ के गया था लेटर उसमें उसने क्या किया था, कैप्टन के साइन करके गया था, अपना खुद लेटर लिखा था उसने, कैप्टन के साइन किए थे। क्यों? उसका कहने का मतलब ये था कि जैसे उसकी जो आओ भगत की गई है, हॉस्पिटैलिटी उसके साथ की गई है, उसके साथ जो इतना अच्छा बर्ताव किया गया, उसके अपने घर पे रख कर उसकी सेवा जो की गई, वो एक कैप्टन की तरह की गई थी, क्योंकि उसे कैप्टन के धोखे में ही घर पे लेके आए थे वो, राइट। तो इसीलिए उसने सोचा कि मैं अब एक कैप्टन ही बन के दिखाऊंगा। कहने का मतलब क्या है, एक कैप्टन जैसा अच्छा इंसान बन के दिखाऊंगा, क्योंकि उसके साथ एक कैप्टन की तरह अच्छा बिहेव किया था किसने, एडला ने। तो इसीलिए उसने कैप्टन के साइन किए। इसका मतलब क्या था, वो कहना चाह रहा था कि मैं पुराने वाला Rattrap नहीं हूँ, अब मैं भी एक कैप्टन जैसा इंसान बन चुका हूँ।
क्वेश्चन था why did peddler sign himself as Captain Von Stale? Peddler ने जो साइन किए वो कैप्टन वॉन स्टेल के क्यों किए? The iron master has invited the peddler to his house mistaking from the cap him for Captain Von Stale. जो आयरन मास्टर उसे उसने अपने घर पे बुला लिया था क्योंकि आयरन मास्टर ने क्या सोचा था, ही थॉट, थिंक is from thought, उसने सोचा था कि वो क्या है, उसका एक पुराना रेजिमेंटल कॉमराड है, साथी है। कॉमराड मतलब होता है साथी, that he is his old regimental comrade, right. तो उसने सोचा था कोई साथी है, मेरा, मेरा पुराना फ्रेंड है, he thought him as a friend, उसने दोस्त की तरह सोचा था। But when he got to know, उसे जब पता चला था तो उसे वो भगाने लगा था। लेकिन he was welcome there, वहाँ पे उसका स्वागत किया गया था। And looked after as a captain, और उसकी जो लुक आफ्टर, लुक आफ्टर का मतलब क्या होता है, देखभाल करना। और उसकी जो देखभाल की गई थी वो क्या थी, कैप्टन की तरह की गई थी। Even after the reality became known, यहाँ तक कि तब भी जब उसकी सच्चाई पता लग गई थी, तुमको पता लग गया था कि हाँ वो चोर है, उसने आ, मतलब एक अच्छा इंसान नहीं है और वो ऐसे ही रो, रोडों पर भटकता रहता है, अपना चूहादानी वगैरह बेचने वाला एक ऐसे कोई गरीब इंसान है। तो उसकी सारी सच्चाई पता लगने के बाद भी उन्होंने उसके साथ क्या किया गया था, एक कैप्टन वाला बर्ताव उनके साथ किया था। The peddler got a chance to redeem himself from the dishonest. अब जो पैडलर था यहाँ पे उसे एक अच्छा मौका मिल गया था कि अपने आप को रिडीम कर रहे हो, छुटकारा मिलाए अपने जो जो पुराना कैरेक्टर था उसका, डिसऑनेस्ट का बुरा जो कैरेक्टर था उससे अपने आप को दूर करे by acting as an honourable captain, एक सम्माननीय कैप्टन की तरह एक एक्ट करके, बिहेव करके वो अपने आप को क्या कर सकता था, अब एक अच्छा इंसान बनाना चाहता था। तो अब जैसे एडला ने उसके साथ अच्छा बिहेव किया तो उसने अपने आप को क्या कर लिया, एक अच्छा इंसान बना लिया। So that's why he signed as a captain, तो इसीलिए उसने कैप्टन की तरह साइन किए, Captain Von Stale. How does the peddler interpret the acts of kindness and hospitality shown by the crofter, the iron master and his daughter? ये कह रहा है कि किस प्रकार से जो पैडलर था उसने बर्ताव किया the acts of the kindness, कि हर एक इंसान ने उसके साथ अलग अलग दयालुता दिखाई, उसकी हॉस्पिटैलिटी की यानी उसके साथ आवभगत की, तो किस प्रकार उसने क्रॉफ्टर के साथ, आयरन मास्टर के साथ और उसकी डॉटर के साथ, यानी तीनों के साथ अलग अलग क्या रिएक्शंस दिए? क्या तीनों के साथ सेम रिएक्शन दिए? नहीं, तीनों के साथ सेम रिएक्शन नहीं दिए उसने। The peddler interprets the acts of kindness and hospitality shown by the crofter. जो क्रॉफ्टर ने उसके साथ क्या दिखाई थी, हॉस्पिटैलिटी दिखाई थी यानी आवभगत दिखाई थी, काइंडनेस मतलब दयालुता दिखाई थी। The iron master and his daughter differently, सबके साथ उसने डिफरेंटली बर्ताव किया, क्रॉफ्टर के साथ अलग किया, आयरन मास्टर के साथ अलग किया और उसकी बेटी जो एडला थी उसके साथ भी उसने डिफरेंटली बर्ताव किया। ही चीट्स द क्रॉफ्टर, जो क्रॉफ्टर था उसको तो उसने क्या किया था, धोखा दिया था, धोखा किया था क्यों, उसने अपने जो क्रोनर नोट्स दिखाए थे, थर्टी क्रोनर्स दिखाए थे, उसने उनको क्या कर लिया था, चुरा लिया था। As he provides him company in his loneliness, क्योंकि जो क्रॉफ्टर था उसने उसको अपना घर पे रहने की इजाज़त क्यों दी थी, पैडलर के लिए नहीं, उसने इसलिए इजाज़त दे दी थी क्योंकि जो पैडलर है वो कम से कम एक दिन तो उसके घर पे आ जाएगा। और क्रॉफ्टर क्या था, हमेशा अकेला रहता था, उसकी पत्नी थी नहीं थी, तो उस क्रॉफ्टर ने सोचा था कि अकेलेपन में कम से कम कोई मेरे साथ एक दिन होगा, मैं आराम से अपने साथ इसके साथ रात बिताऊंगा। तो उसने अपने फ़ायदे के लिए पैडलर को जगह दी थी, राइट। इसीलिए वो पैडलर के लिए दयालु नहीं था। And helps him pass time, उसने सोचा कि कम से कम इसके बहाने मेरा पास टाइम हो जाएगा, टाइम पास हो जाएगा। He wants to get a couple kroners from the iron master, इसलिए वो चाहता था कि आयरन मास्टर से क्या था, कुछ कपल ऑफ क्रोनर्स को मिल जाएं। And is surprised at the contrasting style of behaviour father and daughter. और जो जो दोनों थे, इन दोनों का बिहेवियर भी अलग अलग था। जो आयरन मास्टर था उसने उसको अपने घर पे क्यों बुलाया था, क्योंकि उसने सोचा था कि मेरा दोस्त है। जब सच्चाई पता चली, when he got to know the reality, उसने क्या किया, उसे वहाँ से जाने के लिए कहा था। He is touched by the kindness, लेकिन उसको बिल्कुल दिल को छू गई थी। किसकी kindness? Care and intervention. Care मतलब जो हम देखभाल करते हैं, इंटरवेंशन मतलब मध्यस्थता। जब उसके पिता ने कहा था कि तू यहाँ से निकल जा, तू मेरा दोस्त नहीं है, अब तू यहाँ से निकल जा, ठीक है, इसीलिए नहीं तो नहीं तो मैं क्या कर दूँगा, तुझे जेल में पकड़वा दूंगा। लेकिन ऐसे में एडला क्या कहती है, एडला सेड that father कि हमने इसे बुलाया है, we have called him, हमने इसे बुलाया है, ठीक है ना, ये अपने आप तो नहीं आया। But if we got to know, अगर हमें पता लग गया है that he is not your friend, कि आपका दोस्त नहीं है, so we should not throw him out of the house, हमें इसे घर से नहीं भगाना चाहिए, because we promised him, क्योंकि हमने इसे वादा किया था कि हम आपको त्यौहार पे अच्छे से खाना खिलाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, राइट। तो एडला का उसमें कोई खुद का फ़ायदा नहीं था, एडला का कोई मतलब नहीं था, लेकिन एडला ने एक इंसानियत के नाते जो उसके लिए बिहेव किया, उसके लिए दयालु दिखाई, दयालुता दिखाई, उसके लिए केयर दिखाई, इन सभी चीज़ों से क्या हो गया वो of Adela on the his behalf, और इसीलिए वो एडला से बहुत प्रभावित हुआ और इसीलिए उसने अपने आप को बाद में क्या किया, बदल लिया और एडला को उसने कोई धोखा नहीं दिया। तो सबके साथ उसने क्या किया था, अलग बर्ताव किया था। क्रॉफ्टर को भी उसने क्या किया था, जो सामान था उसका लूट लिया था। आयरन मास्टर को भी उसके खास लगाव नहीं था, क्योंकि आयरन मास्टर भी क्या था, अपना दोस्त समझ के उसे घर पे ले आया था। रियलिटी पता लगने के बाद उसने भगा दिया था, उसे भगाने के जाने के लिए कह दिया था। लेकिन एडला का उससे कोई रिलेशन नहीं था, कोई मतलब मतलब नहीं था। एडला ने सेल्फलेस होकर उसने क्या किया था, अपने घर पे उसे रखा था। क्लियर है? अब ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए। What are the instances in the story, story के अंदर कौन कौन से इंस्टेंसेस हैं? इंस्टेंसेस मतलब उदाहरण। Story that show that the character of the iron master, जो कि आयरन मास्टर था उसका character is different from that of his daughter in many ways, कि किस प्रकार उसकी बेटी का जो कैरेक्टर था और आयरन मास्टर का कैरेक्टर था, चरित्र था, वो अलग अलग था। कैसे अलग अलग था, देखिए आप खुद याद करके देखिए, आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी। आयरन मास्टर क्या था, ज़्यादा समझदार नहीं था, उसने जल्दबाजी में निर्णय लिया। निर्णय क्या लिया, उसने सोचा कि मेरा दोस्त उसने अपने घर पे उसने बुला लिया, राइट। लेकिन एडला इसके बजाय बहुत ही समझदार लड़की थी। उसने देखा था, उसको देख के उसे खुद फील भी हो गया था, नहीं मुझे तो नहीं लगता कि ये कोई आ, जो कि कैप्टन हो सकता है। उसे लगा था कि हाँ ये जरूर या तो कोई चोरी करके भागा है या इसने कुछ कोई गलत काम किया है, जेल से भागा हुआ है, उसे कुछ ऐसा आभास हुआ था। तो जो एडला थी वो इंटेलिजेंट थी। आगे क्या बात है, जो एडला थी वो दयालु भी थी, अच्छे से लोगों की केयर भी करती थी और वो मतलब ही नहीं थी, सेल्फलेस थी वो। क्यों? क्योंकि जो उसने उसकी सेवा की थी, उसे उस, उसकी रियलिटी जानने के बाद भी उसकी इतनी सेवा की थी जैसे कि वो सच में ही कोई कैप्टन हो। लेकिन जो आयरन मास्टर था उसने तब तक उसकी सेवा की, तब तक उससे अच्छे से बात की जब तक कि वो क्या था, उसे लगा था कि वो उसका दोस्त है। देखो इसको इंग्लिश में देखते हैं कैसे दोनों का करेक्टर अलग है। The iron master is impulsive whereas his daughter is cool. जो आयरन मास्टर वो इम्पल्सिव है, एकदम जो आवेग में आ जाते हैं ना लोग, गुस्से में आ जाते हैं, उनको बोलते हैं इम्पल्सिव। वेयर एज उसके बजाय his daughter is cool, लेकिन उसकी जो बेटी है वो कूल है, शांत है, लॉजिकल, तर्क के साथ सोचती है, काइंड, दयालु है, एंड थॉटफुल, और चीज़ों के ऊपर विचार करके कदम उठाती है, ऐसे नहीं कुछ भी डिसीजन ले लिया उसने, right. In uncertain light he iron master mistake the strange as his old regiment comrade. उसने देखा कि जो वो था आयरन मास्टर था, उसने धोखे में उसे क्या कर लिया, समझ लिया, अपना दोस्त समझ लिया, स्ट्रेंजर को रेजिमेंट कॉमराड समझ लिया। ही इनवाइट्स हिम होम, उसने उसको घर पे बुलाया, इनवाइट किया, and takes care of his feeding, और उसकी खाने पाने खाने पीने का फीडिंग मतलब खिलाना, उसका ध्यान रखा, क्लोथिंग कपड़ों का ध्यान रखा। When he sees him in broad day light, जैसे उसने ब्रॉड डे लाइट में उसे देखा, ब्रॉड डे लाइट का मतलब क्या होता है, दिन दिहाड़े, यानी पूरे बिल्कुल दिन में पूरी रोशनी में उसने जब देखा, he calls the man dishonest, उसने उस इंसान को ही क्या कह दिया, डिसऑनेस्ट कह दिया कि तू बेईमान है, तो धोखे से हमारे घर में आ गया, और हालांकि वो ज़बरदस्ती उसे अपने घर पे लेके आए थे। Demands an explanation is ready to call in the sheriff. वो कहता है मैं शेरिफ को बुलाऊंगा। शेरिफ मतलब जो कि उच्च अधिकारी होते हैं, जो कि पुलिस वगैरह वाले लगा सकते हो आप, जो उसको पकड़ के ले जाएंगे। His daughter is more observant, लेकिन उसकी बेटी थी बहुत ही ऑब्जर्वेंट थी, चीज़ों को ध्यान से देखती थी, समझती थी। She notice the fear of the stranger, वो ध्यान कर लेती है कि भाई जो स्ट्रेंजर है वो क्या है, डरा हुआ है, उसके फियर को देख लेती है। And thinks that either he is a thief, और समझ जाती है कि या तो वो चोर है और अ रन अवे प्रिजनर, या फिर जेल से भागा हुआ है। In spite of that she is gentle, इतना सब कुछ जानने के बाद भी वो उसके साथ जेंटल थी, बहुत अच्छे से बर्ताव करती है, काइंड, दयालुता का बर्ताव करती है, एंड फ्रेंडली टू हिम, और उसके लिए क्या थी, बहुत ही फ्रेंडली थी, अच्छा नेचर, दोस्ती वाला एक बिहेव करती है। She treats him nicely even after knowing the mistake in identity. उसने पता था कि आइडेंटिटी में हमने क्या की है, मिस्टेक की है, but even then she treated him very nicely. उसके साथ उसने क्या किया था, बहुत ही अच्छे तरीके से बर्ताव किया था। She treats him nicely even after knowing the reality. Okay, इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो उसकी बेटी में है और जो आयरन मास्टर उसके जो पर्सनैलिटी थी वो क्या थी, टोटली डिफरेंट थी। Next question we have is, ये कह रहा था story has many instances, story में बहुत सारे उदाहरण हैं। इंस्टेंस का मतलब क्या होता है, उदाहरण, of unexpected reactions, unexpected reaction के अचानक से कुछ अजब घटना हो जाती है, अनएक्सपेक्टेड, जो कि एक्सपेक्ट ना किया हो, ऐसे रिएक्शन आते हैं। From the characters to others behaviour, जो अलग अलग लोगों के बिहेवियर्स हैं उनसे। Pick out instances of the surprises, ऐसे सरप्राइज कर देने वाले आपको कुछ इंस्टेंस लेके आने हैं। काफ़ी इंस्टेंस आप थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो भी आपको मिल जाएंगे। कौन कौन से हैं जो एकदम सरप्राइज कर देते हैं? जब वो वहाँ पे रेस्ट कर रहा था, सडनली आयरन मास्टर आ गया, तो सरप्राइज करने वाला इंस्टेंस था वो, राइट। वो उसको धोखे से समझ लेता है कि भाई ये मेरा साथी है, जब एकदम दिन में उसे देखता है तो वो भी हैरान हो जाता है कि नहीं ये तो मेरा दोस्त नहीं है, राइट। ये सारी चीज़ें क्या सरप्राइज़ करने वाली हैं। सरप्राइज़ करने वाली काफ़ी चीज़ें हैं। सरप्राइज़ करने वाली ये भी चीज़ थी, जैसे उनको पता चलता है कि भाई ही जो भी उनके घर पे रुका हुआ है, ही is a thief, वो क्या है, एक चोर है, राइट। तो ये सारी चीज़ें आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। और जब उनको पता चलता है कि उसने इसको रोब कर लिया, he has robbed the crofter who lived along the road, जो कि रोड के पास में रहता था, उसको उसने क्या कर लिया था, रोब कर लिया था, लूट लिया था। तो ये भी क्या थी, एक हैरान वाली बात थी। वो हैरान हो जाते हैं, अरे यार हमारे घर पे भी चोरी कर ली होगी। और हैरानी वाली ये भी बात थी कि जब वो चला गया था वहाँ से, वो कुछ भी लेकर नहीं गया, उसने उनके लिए क्या करके छोड़ के गया, बल्कि गिफ्ट छोड़ के गया उनके लिए, राइट। <clears throat> तो कुछ एग्जाम्पल अपने आप भी डाल सकते हो, फिर भी मैं आपको एक बार रीड करके बता देता हूँ, एक्सप्लेन तो मैंने कर ही दिया है। कौन कौन से एग्जाम्पल्स हैं जो कि सरप्राइज करते हैं। The peddler is surprised at the warm welcome, generous supper, cheerful company in intimate confidence by the crofter. जो क्रॉफ्टर ने इतना अच्छा उसके साथ बर्ताव किया, वो भी एक हैरानी वाला ही इंस्टेंस था, क्योंकि उसे लगा नहीं था कि मुझे रहने देगा ये, क्योंकि अक्सर ऐसे लोगों को लोग क्या करते हैं, भगा देते हैं। तो उसका जो उसने welcome किया, जेनरस सपर, उसको बहुत अच्छा सपर दिया, सपर मतलब शाम का भोजन, चीयरफुल कंपनी, एक खुश मिजाज वाली कंपनी मिली, उसे साथ मिला, इंटीमेट कॉन्फिडेंसेस, और इतना इंटीमेट, इंटीमेट मतलब आकर्षण, घनिष्ठता, मित्रता, वो सब मिली क्रॉफ्टर ने उसको दी, तो उसके लिए क्या थी, हैरानी वाली चीज़ थी। The iron master addresses the peddler as a Captain Von Stale. Iron master ने उसे क्या समझ लिया, कैप्टन वॉन स्टेल कर समझ लिया, ये भी एक हैरानी वाली चीज़ थी, ठीक है। जब आयरन मास्टर ने उसे कहा था he is surprised, वो हैरान हो जाता है। When the iron master calls him Nils Olof, जैसे उसने उसको क्या बोला, नील्स ओलोफ बोला, तो वो क्या था उसके लिए सरप्राइजिंग था वो भी, ठीक है। और भी काफ़ी चीज़ें थी जो सरप्राइज करने वाली थी, हैरान कर देने वाली थी स्टोरी के अंदर। जैसे कि हम कह सकते हैं, इसमें हम ये भी डाल सकते हैं एडला का इंटरवेंशन, इंटरवेंशन मतलब मध्यस्थता। अब जिसको निकालने की कह रहा था उसका पिता, लेकिन एडला ने क्या किया था, बीच में एकदम अपना हस्तक्षेप किया और कहा नहीं पापा हम इसे भगाना नहीं चाहिए, चाहे गरीब है चाहे कुछ भी है, हमें मतलब नहीं है, क्योंकि हमने इस लेकिन इसको वादा किया है और एक इंसानियत के नाते हमें इसे अपने घर पे रखना चाहिए क्रिसमस के त्यौहार पे। तो उसने एकदम उसको रोका, क्योंकि उसका कोई जानकार नहीं था, उसका कोई उससे मतलब नहीं था, फिर भी उसने उसे अपने घर पे रखा। तो ये भी एक हैरानी वाली चीज़ थी, ठीक है। The peddler's comparison of the world to the rat trap makes the iron master laugh and he drops the idea of calling in the sheriff. और जैसे ही उसने ये भी हैरानी वाली बात थी, जैसे वो कहता कि नहीं पूरी दुनिया एक Rattrap है, आप भी फंस जाओगे, ये होगा एक दिन वो होगा, ये बातें सारी किसको कहता है वो, जो आयरन मास्टर उसे कहता है। तो आयरन मास्टर इस पर हंस पड़ता है और जो शेरिफ का बुलाने का उसने डिसीजन लिया था कि मैं पुलिस को बुलाऊंगा, तो उसने वो क्या कर दिया था, फिर कैंसिल कर दिया था। ये भी हैरानी वाली बात है। The peddler looks at the Adela boundless amazement, जो पेडलर था वो लुक्स देखता है एट एडला, एडला को इन बाउंडलेस अमेजमेंट, बाउंडलेस मतलब बिल्कुल हैरानी के साथ अमेजमेंट में देखता है, जो कोई बिल्कुल लगातार देखता ही रहता है। When she tells him that the suit is Christmas present, क्योंकि उसने क्या किया था, उसको एक ड्रेस दी थी क्रिसमस के गिफ्ट के रूप में। She is also invites him to spend next Christmas, और यहाँ तक कि उसकी रियलिटी जानने के बाद भी उसने उसको क्या कहा कि आप नेक्स्ट क्रिसमस पे भी हमारे पास आना और आकर हमारे साथ रहना। She does all the even after the knowing the mistake about the his identity, उसने सब कुछ किया उसके लिए, even after knowing that they have done a mistake in identity, उसने आइडेंटिटी में यानी पहचानने में उन्होंने गलती की है, उसके बाद भी वो क्या करते हैं, उसे अपने घर पर रखने की कहती है। तो ये सारी चीज़ें हैरान कर देने वाली थी। The crofter is robbed by the guest, उसको उनको जो बाद में पता चलता है। The rattrap peddler in return of his hospitality, जो क्रॉफ्टर है उसको लूट लिया था किसने, रॉब्ड बाय his guest, जो उनके घर पे गेस्ट आया हुआ था उसने उसको क्या कर लिया था, लूट लिया था। लेकिन फिर भी वो बाद में सुधर जाता है, एक अच्छा इंसान बन जाता है। तो ये भी क्या है, एक हैरानी वाली, सरप्राइज कर देने वाली बात है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है कौन कौन सी बातें हैं जो कि हैरानी कर देने वाली है। तो इस एग्जाम में आ जाए तो आप ये बातें छाट कर उसमें लिख देना। ये क्वेश्चन भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। What made the peddler finally change his way, ऐसा क्या हुआ कि जिस वजह से जो पैडलर है उसने अपने रास्ते बदल लिए। अब रास्ते बदलने का मतलब क्या है, उसने एक बुराइयाँ छोड़कर एक अच्छा इंसान बन गया। ठीक है, यहाँ पे वो वाला आंसर मत लिख देना कि भाई उसने क्यों अपना रास्ता बदला था, वो जंगल में क्यों चला गया था, ये वो नहीं पूछ रहे। अपने रास्ते बदलने का मतलब क्या है, चेंज his ways, मतलब उसने अपने तौर तरीके बदल दिए, उसने अपने आप को सुधार लिया। ठीक है, क्यों बदल गया वो, क्यों अच्छे एक इंसान बन गया, ये पूछा गया है। Adela Wilmsen treated the tramp in friendly manner, जो एडला थी उसने क्या किया था, उसे ट्रीट किया था एक बहुत ही अच्छे तरीके से, in a friendly manner. Friendly मतलब क्या होता है, दोस्ती वाले तरीके से, बिल्कुल दोस्तों की तरह उसने बर्ताव किया। She was nice and kind to her, to him, ठीक है, हिम आएगा वैसे यहाँ पे, हर लिखा हुआ है गलती से। She was nice and kind to him, वो उसके लिए क्या थी, बहुत ही नाइस थी और काइंड थी, दयालु थी। She interceded on his behalf when her father was about to turn him out, जैसे उसके पिता उसके बिल्कुल निकालने ही वाला था घर से, लेकिन उसने क्या किया था, इंटरसीडेड किया, यानी इंटरवेंशन किया, उसने उसकी वकालत की, उसके बीच में आई और कहा नहीं पापा हमें इसे भगाना नहीं चाहिए ऐसे। She still entertain the peddler, उसने फिर भी पैडलर को एंटरटेन किया, उसका मनोरंजन किया, even knowing, even after knowing the truth about him, उसके बारे में सच्चाई जानने के बाद भी। She offered him the suit, उसने उसको जो सूट था, जो ड्रेस थी पहनने की, वो उसे ऑफर की एज क्रिसमस प्रेजेंट, क्रिसमस के गिफ्ट के रूप में, and invited him to spend the next Christmas with him, with them. और इवन then इस सब कुछ जानने के बाद भी उसने अगले क्रिसमस पे आने के लिए भी उसे इन्विटेशन दिया, यानी इतना अच्छा बर्ताव उसने उसके किया। Her love, her understanding aroused the essential goodness, जो उसके अंदर छिपी हुई थी अच्छाइयाँ पैडलर के अंदर, वो सारी अराउज्ड हो गई, बाहर आ गई इन द पैडलर, पैडलर के अंदर। And finally he changed his ways, और बाद में उसने क्या किया, अपने आप को बदल लिया और एक अच्छा इंसान बन गया। ठीक है, क्यों बन गया वो, क्योंकि जो एडला थी उसने उसके साथ बहुत अच्छा बर्ताव किया, वो उसकी कुछ नहीं लगती थी बट स्टिल उसने उसको बचाया, उसकी हेल्प की, उसकी मदद की, उसको केयर दी, उससे लव दिया, उसको एक ऐसा बर्ताव किया उसके साथ जैसे कि वो सच में ही एक क्या हो, कैप्टन हो। वो भी कब किया ये बर्ताव सब, जब उसने जान लिया था कि नहीं ये मेरे पिता का दोस्त नहीं है और ना ही ये कोई कैप्टन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how does the metaphor of the rat trap serve to highlight the human predicament. किस प्रकार ये इंसान की प्रेडिकामेंट मतलब हालत या दुर्दशा, इसे प्रेडिकामेंट कहते हैं। किस प्रकार इंसान की दुर्दशा के ऊपर यहाँ पर इस स्टोरी के अंदर मेटाफर किया गया है, बात की गई है, ठीक है। किस प्रकार किस किस सुंदर तरीके से इंसान की प्रेडिकामेंट यानी दुर्दशा को दिखाया गया है इस चैप्टर के अंदर। कैसे दिखाया गया, बताया गया कि पूरी दुनिया क्या है, एक फंसी रहती है, परेशानी में फंसी रहती है। किस चक्कर में, एक Rattrap की तरह होती है, उस बेट को टच करना चाहते हैं। जैसे Rattrap में क्या होता है, चूहा टच करना चाहता है, ऐसे इंसान क्या करता है, उस जो दुनिया में अपनी अपनी अलग अलग चीज़ें दिखाई देती है उनको टच करना चाहता है, और उसी चक्कर में क्या हो जाता है, वो फंस जाता है और बुरी हालत उसकी हो जाती है। जैसे चूहा चूहेदानी में फंसता है, इंसान इस दुनिया में फंस जाता है, ठीक है। The world entices a person through the various good things of life such as riches and joys. दुनिया में बहुत सारी चीज़ें देखता है इंसान, रिचेज देखता है, अमीरी देखता है, जॉय मस्ती की चीज़ें देखता है, शेल्टर रहने के लिए जगह देखता है, एंड फूड, हीट, क्लोथिंग, ये दुनिया भर की चीज़ें देखता है। These were just the baits in the rat trap. वो कहता है कि Rattrap में जैसे एक बेट रख देते हैं ना, हम चारा रख देते हैं चूहे को फंसाने के लिए, और दुनिया की सारी चीज़ें जो आकर्षण की चीज़ें हैं वो इंसान के लिए बेट का काम करती है। Once someone is tempted by the bait, tempt मतलब आकर्षित हो जाना, लालच में आ जाना। अगर कोई इसे देख के लालच में आ जाता है, इस चारे को देख के, the world close on him, और ये पूरी दुनिया का जो Rattrap है उसके ऊपर बंद हो जाता है। जैसे चूहादानी बंद हो जाती है, चूहे का चूहे का Rattrap बंद होता है, तो दुनिया रूपी Rattrap भी बंद हो जाता है और वो इंसान क्या होता है, फंस जाता है। The peddler was tempted by the thirty kroner of the crofter, और जिस प्रकार ये पैडलर था उसने क्या किया था, उसने भी उस लालच को देखा और उस तीस क्रोनर जो नोट थे वो उनको चुरा लिया। It makes him hide himself, और इसी वजह से वो क्या करता है, उसे छिपा लेता है उन पैसों को। He walks through the wood, और उसी चक्कर में वो जंगल में जाके फंस जाता है। He walks through the wood, जंगल से जाता है। He is afraid to go to the manor house, manor के हाउस में जाने से भी डरता है। He gets peace after only after returning the bait, और जब तक उसने उस बेट को वापस लौटा नहीं दिया तब तक उसकी ज़िंदगी में शांति नहीं आई। तो फंसता क्यों चला गया था Rattrap हर प्रॉब्लम के अंदर, क्योंकि उसने भी क्या किया था, उस लालच को देखा था और उसके ऊपर दुनिया का Rattrap बंद हो गया था। तो बस वो यही कह रहा था कि दुनिया भी एक Rattrap की तरह ही है, ठीक है, और इसी Rattrap के चक्कर में इंसान क्या होता है, प्रॉब्लम्स में फंस जाता है। हर इंसान आज के टाइम में देख लो दुखी क्यों है, कोई कुछ पाना चाहता है, कोई कुछ पाना चाहता है, और इनके चक्कर में कुछ गलत कदम उठाता है और दुनिया में आके फंस जाता है। यही उसने कहा था Rattrap ने, सेलर ने, ठीक है। The peddler comes out as a person with a subtle sense of humour.
How does the serve in lightening the seriousness of the of the of the theme of the story and also endear him to us? ये कह रहे हैं कि किस प्रकार आप कह सकते हो कि जो स्टोरी की थीम है वो बिल्कुल सही है, सीरियस है। और दूसरी चीज़ क्या है, the peddler comes out as a person with a subtle sense of humour. और जो पेडलर है वैसे तो रोड पे भटकता है, लेकिन उसके अंदर दिमाग की कमी नहीं है, उसकी सेंस ऑफ ह्यूमर बड़ी अच्छी है। वो कैसे कह सकते हो? सेंस ऑफ ह्यूमर का मतलब क्या है? जो किसी चीज़ के लिए सही तर्क देता हो, एक लॉजिकल थिंकिंग हो किसी के अंदर, उसे सेंस ऑफ ह्यूमर कहते हैं। तो हम कह सकते हैं पैडलर की एक अच्छी सेंस ऑफ ह्यूमर थी। कैसे कह सकते हो? उसने कितना अच्छा कंपैरिजन किया, चाहे वो चूहे बेचता था, पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन फिर भी देखो उसने बताया कि पूरी दुनिया भी एक Rattrap है। कितना एक लॉजिकल चीज़ उसने सोची। तो हम कह सकते हैं कि हाँ भाई उसके अंदर क्या थी, सेंस ऑफ ह्यूमर थी, वो दुनिया को समझ गया था। उसके बाद भी लास्ट में वो एक अच्छा इंसान बना। अगर सेंस ऑफ ह्यूमर उसके अंदर नहीं होता तो उन चीज़ों को नहीं समझ पाता, लेकिन फिर भी उसने अपने रास्ते बदले और एक अच्छा इंसान बन गया। तो काफ़ी चीज़ें ऐसी थी जिससे पता चलता कि हाँ भाई उसके अंदर भी सेंस ऑफ ह्यूमर थी, राइट। और वो बुरे के साथ ही बुरा बर्ताव करता जा रहा था। आंसर देखिए इसका, the peddler has a subtle sense of humour. हाँ, हम कह सकते हैं कि उसमें एक सटल यानी तीव्र, अच्छी समझने वाली, समझदार, बढ़िया सेंस ऑफ ह्यूमर थी, which is revealed during his interactions. काफ़ी जगह पे हमें पता लगता है जब वो इंटरेक्शंस करता है, इंटरेक्शन मतलब आपस में बातचीत करता है, with the iron master and his daughter after the truth about he him becomes known. जैसे जैसे उसका जो ट्रूथ था, सच्चाई थी, पता लग गई थी, उसके बाद उसने जो जवाब दिए अपने बारे में, जो तर्क दिए, वो बिल्कुल एक समझदार इंसान की तरह उसने दिए। He is neither afraid of being turned out in cold in rags और nor being sent to prison. वो इस बात से डरा नहीं कि हाँ उसको ठंड में जाना पड़ेगा फिर से, या फिर उसे जेल में भेज दिया जाएगा, प्रिजन में भेज दिया जाएगा। He makes the iron master laugh, बल्कि अपनी बातों से आयरन मास्टर को क्या क्या कर देता है, he makes the iron master laugh, iron master को हंसा देता है। With his metaphor of the rattrap, जो Rattrap वाली बात कहता है कि हाँ पूरी दुनिया Rattrap है, आप भी फंस जाओगे, आज मैं फंसाऊंगा, ऐसे इस तरीके की बातें करता है वो, जिससे क्या होता है आयरन मास्टर हंसने लग जाता है। His letter with the Christmas present of the Adela is fine example. उसने कितना अच्छा लेटर लिख के गया वो उसके लिए, एक ये भी एक बेस्ट एग्जाम्पल है जिससे पता चलता है कि हाँ वो क्या था, एक अच्छा सेंस ऑफ ह्यूमर रखता है वो इंसान, ठीक है। Capacity to make other laugh at him, उसके अंदर एक अच्छी कैपेसिटी है लोगों को हंसाने की भी। Thus he lightens the seriousness of the theme of the story and also endears him himself to us. और इसी प्रकार हम कह सकते हैं पूरी स्टोरी में एक इंटरेस्ट आया रहता है। क्यों आया रहता है? क्योंकि सारी बातें हम Rattrap सेलर की तो सुनते हैं, सारी बातें हम पैडलर की तो सुन रहे थे, और जिसकी वजह से हमें पता लगता है कि हाँ भाई हर सिचुएशन में उसे अच्छे से जो अपना दिमाग था वो अच्छे से दौड़ाता है, तो उसके अंदर एक सेंस ऑफ ह्यूमर थी। ये क्वेश्चन देखिए, ये डिस्कस करने वाले क्वेश्चन हैं। The reader sympathies with the peddler, जो रीडर हैं, जो हम जैसे हम हैं, हम लोग इस चैप्टर को पढ़ रहे हैं, रीडर्स हैं, उनकी सिंपैथी लगातार बनी रहती है फ्रॉम the beginning, starting से ही ऑफ the story, story के अंदर किसके प्रति, पैडलर के प्रति। हमें बार बार दया ही आती है, हालांकि उसने चोरी की, सब कुछ किया, बेचारा फंसता जा रहा है, लेकिन पैडलर के प्रति हमारे मन में एक सहानुभूति बनी हुई है। वाई is this so, ऐसा क्यों? Is this sympathy justified, क्या सच में हमें ऐसे इंसान के लिए सिंपैथी दिखानी चाहिए जिस चोरी कर रहा है, गलत काम कर रहा है? हाँ, हमें दिखानी चाहिए। ये मेरा जवाब होगा इसके लिए कि yes we should show sympathy to such kind of person, क्योंकि जो इंसान होते हैं बुरे भी, ये बेचारा बुरा था, वो इसलिए बुरा नहीं था कि सच में बुरा था, वो बुरा इसलिए था because people made him like bad. जो लोग थे उन्होंने इसे ऐसा बुरा बनाया था because nobody treated him in a nicely manner, किसी ने इसके साथ अच्छे तरीके से बर्ताव नहीं किया। और जब बार बार ये कहीं भी जाता था, people looked at him like a thief, इसे थीफ की तरह से देखा गया। Nobody wanted to keep such kind of person at their home, अपने घर पे कोई रखना नहीं चाहता था। अगर किसी ने रखा भी तो अपने फ़ायदे के लिए रखा। क्रॉफ्टर ने अपने फ़ायदे के लिए रखा कि भाई मेरा टाइम पास हो जाएगा। आयरन मास्टर ने इसलिए बुलाया, उसने सोचा मेरा दोस्त है। बाकी एक एडला ही ऐसी इंसान थी जिसने उसके साथ कोई रिलेशन नहीं था, फिर भी उसने एक बहुत अच्छा बर्ताव किया। सो इसीलिए बाद में ये अच्छा भी बन गया। पहले बुरा था क्योंकि लोगों ने बुरा बर्ताव इसके साथ किया था। तो हाँ, तो ये बुरा एक्चुअली नहीं था, इसकी अच्छाइयाँ बाहर आई और बुराइयाँ जो बाहर आ रही थी वो लोगों की वजह से आ रही थी, because we we and all the people, everybody treated him in a very bad manner. When Adela treated him very good manner, nicely manner, when she cared for him as a Captain Wolfstale, so इसने अपने आप को क्या किया, चेंज कर लिया। He changed his ways, इसने अपने रास्ते भी बदल दिए। He became a good person, वो एक अच्छा इंसान भी बन गया। And he left all his, जो, जो चोरी वोरी करता था, <clears throat> थीवरी वगैरह जो करता था, थेफ्ट करता था, राइट, सब कुछ इसने क्या कर दिया, he left his all bad जो हैबिट्स थी इसकी वो सारी छोड़ दी इसने। He left his old bad habits, right. तो ये था क्या कि हम कह सकते हैं कि भाई जस्टिफाइड है, हमारी सिंपैथी उसके साथ जो बनी हुई है वो बिल्कुल सही है। आगे देखिए, the story also focuses on human loneliness and the need to bond with others. ये स्टोरी हमें क्या सिखाती है? ये स्टोरी हमें एक चीज़ और सिखाती है। The story also focus, इस चीज़ पर फोकस करती है ऑन ह्यूमन लोनलीनेस, कि किस प्रकार इंसान लोनलीनेस यानी अकेलेपन में रहता है, and the need to bond with others, और कैसे हम एक दूसरे को एक दूसरे का अच्छा बॉन्ड बनाने की ज़रूरत है। क्योंकि इंसान क्या है, एक सोशल एनिमल है, तो हमारा सबके साथ अच्छा बॉन्ड होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। There are at least three characters, इस स्टोरी के अंदर तीन कैरेक्टर हैं in the story who suffer from loneliness, जो कि तीनों के तीनों क्या कर रहे हैं, सफ़र कर रहे हैं अकेलेपन से। And express the need to bond with others, और ये इस बात को शो करता है कि हम सबको क्या करना चाहिए, आपस में एक जुड़ कर रहना चाहिए, बॉन्ड बनाकर रखना चाहिए। The represent three strata of human society as well. The peddler with the rat trap, जो Rattrap बेचने वाला जो पेडलर था वो भी अकेला ही घूमता रहता था, भटकता रहता था। The old crofter वो भी क्या था, बेचारा अकेला ही पड़ा रहता था। And the iron master all suffer from his loneliness, जो आयरन मास्टर था वो भी अकेला था, उसके बच्चे बच्चे घर पे थे नहीं, पत्नी थी नहीं, एक बेटे के साथ वो रहता था। The peddler is called a tramp, जो पेडलर है उसे क्या कहते हैं, एक ट्रैम्प कहते हैं। अ वेगाबॉन्ड, जो कि क्या था, एक वेगाबॉन्ड था। वेगाबॉन्ड मतलब जो इधर उधर भटकता रहता है, ट्रैम्प किसी भी इंसान को कहा जाता है, ठीक है। एक आवारा बेचारा भटकता रहता था। And stranger at various points of the story, और किस प्रकार स्ट्रेंजर एक अजनबी की तरह घूमता रहता है। तो जितने भी लोग थे सारे अकेलेपन का शिकार जरूर थे।
He moves wearily from the one place to other, बेचारा इधर से उधर मूव करता रहता है, भटकता रहता है। He is lost in his own thoughts, बेचारे अपने खुद के ख्यालों में खोया रहता है हमेशा। क्यों खोया रहता है? क्योंकि इसके पास कोई भी था नहीं जिससे बात कर सके या कोई इसका दोस्त नहीं था। ही सीक शेल्टर, बेचारे को कहीं शेल्टर मिल जाए, घर वगैरह ढूंढता रहता रहता था। For night and people look at him in the sour faces, और लोग इसकी तरफ सावर फेसेस से देखते थे। सावर वैसे खट्टा होता है, लेकिन यहाँ पर सावर का मतलब क्या होता है, एक जो बुराई से भरा हुआ फेस, कड़वाहट के साथ इसे देखते हैं, पता नहीं कौन आ गया ऐसे, राइट। जैसे आपने देखा होगा जब वो ब्लैक स्मिथ था, लोहार था, उसने भी देखा, इसको बुरी तरह देखा ढंग से, घमंड के रूप में अपने आप को देखा, अपने आप को बड़ा मानते हुए इसे देखा, अपने आप को बड़ा मानकर और इसे कहा हाँ ठीक है पड़ा पड़ा रहे यहाँ पे, सो जा, कर ले रेस्ट। इसको मतलब नीचा माना गया। Even the blacksmith looks haughty at him nod consent. अच्छा, इसे बिना ध्यान सा दिए हुए इसके ऊपर घमंड के साथ इसे इजाज़त दे देता है भट्टी के पास रहने के लिए। The old crofter suffers from the loneliness, जो ओल्ड क्रॉफ्टर था वो भी बेचारा क्या था, लोनलीनेस का शिकार हो रखा था। नीदर वाइफ, ना तो उसकी पत्नी थी, नोर चाइल्ड, ना उसका कोई बच्चा था with him, right. Hence he feels happy, लेकिन फिर भी बेचारा खुश महसूस करता है when he gets the peddler to talk to his loneliness, उसके अकेलेपन में उससे कोई बात कर सके, इस चक्कर में वो क्या हो जाता है, जो क्रॉफ्टर था वो भी क्या हो जाता है, खुश हो जाता है, चलो कम से कम एक दिन मुझसे कोई बात करने के लिए आया। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि भाई सभी क्या थे, अकेलेपन के शिकार थे। जो मेन और था, जो आयरन मास्टर था, जो मेन आयरन मास्टर था, वो भी क्या हो जाता है, आ, इसी बात का आ, जो वो था वो भी अकेलेपन का शिकार था, क्योंकि उसके बच्चे थे वो कहाँ थे, वो बच्चे भी कहाँ थे, अब्रोड गए हुए थे, विदेश में रहते थे, ठीक है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि इस चैप्टर के अंदर क्या सारे अकेलेपन का शिकार हैं। How did the peddler of the rat traps manage in survive, कैसे वो सर्वाइव करता था Rattrap सेलर। सिंपल बना के बता सकते हो, सेकंड फॉर्म लगाते जाओ आंसर बनते चले जाएंगे। He made rat traps of wire, वो क्या करता था, बनाता था, तो मेक का बन गया made. He made rat traps, चूहेदानी बनाता था वार तार के, and went round selling them, और इधर उधर जाता रहता था। वेंट, गो की सेकंड फॉर्म वेंट, उनको क्या करता रहता था, बेचता रहता था। He got material for making them by begging, इधर उधर से भीख मार मांग कर, in the bag store big stores और एट बिग फार्म्स, जो बड़े बड़े स्टोर्स होते थे, बड़े बड़े फार्म्स होते थे, वहाँ से इनको मांग लेता था, उन तारों को जोड़कर क्या कर देता था, he sold rat traps of wire, जो तार के जो Rattrap है वो बेचा करता था। Since his business was not quite profitable, जो उसका बिजनेस था वो क्वाइट प्रॉफिटेबल नहीं था, काफ़ी फ़ायदेमंद नहीं था, जिसमें उसको अच्छा कमा सके वो। He would beg to steal in order to survive, और sometimes he used to make some petty thievery, छोटी मोटी क्या करता रहता था, चोरी भी कर लेता था, यानी वो चोरी करता था या फिर अपने चूहेदानी वो बेचता था। इन दोनों तरीके से क्या करता था वो अपने आप को सर्वाइव करता था, अपना अपनी ज़िंदगी चलाता रहता था, <clears throat> ठीक है।
How did peddler look, was he different from people of his type? वो कैसा दिखता था, उसके लुक के बारे में बताना है। क्या वो उसी प्रकार के लोगों से अलग था जो उसी प्रकार के दिखने वाले लोग होते हैं। He was a man with a long beard. उसका लुक पूछा गया कैसा था, तो एक मैन था कैसा, एक लंबी दाढ़ी थी उसकी, लॉन्ग बियर्ड थी, डर्टी, बेकार, बिल्कुल सड़े हुए जो था, बिल्कुल नहाया धोया नहीं था वो बिल्कुल भी। रैग्ड, रैग्ड का मतलब क्या था, फटे पुराने चिथड़े जो कपड़े पहने होते हैं वैसा था। And with a bunch of rattraps dangling, dangling का मतलब था लटकना, तो बहुत सारे ऐसे कुछ बंच ऑफ Rattrap उसके गले में लटकते रहते थे। ऑन his chest, उसकी छाती पर जो वो बेचता था। His clothes were in rags, उसके जो कपड़े थे बिल्कुल रैग्स में थे, चिथड़े थे। His cheeks वर संकन, उसके जो गाल थे वो अंदर की तरफ धसे हुए थे। And hunger gleamed in his eyes, और उसकी आंखों में भूख दिखाई देती थी, क्योंकि बेचारे को कभी दो वक्त का खा-, ढंग से खाना भी नहीं मिलता था। No, he looked like the way people of his type usually did. नहीं, वो ऐसा नहीं लग रहा था कि जैसे कि और लोग लगते हैं उसी तरह के, वो उन लोगों से बिल्कुल क्या था, अलग था। ये क्वेश्चन भी देखो किया हुआ है। What idea did he get about the world, what were its implications. ये कह रहा है कि किस प्रकार का आइडिया उसके माइंड में आया था इस वर्ल्ड को देख के, और क्या उसके इम्प्लीकेशंस हैं, क्या उसके परिणाम या अर्थ निकलता है। ठीक है, तो आइडिया क्या आया था उसके मन में, he got an idea in his mind that this whole world is also a rat trap. ये पूरी दुनिया भी एक Rattrap है। As we can see in the rat trap, a mouse और a rat comes into the rat trap when it sees the bait. जो बेट को, चारे को देखता है वो उसके अंदर आ जाता है। And the rattrap closed on him, और जो Rattrap है उसके ऊपर क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। In the same way all the riches of the world, all the joy of the world, all the things which attracts people, जो कि लोगों को अट्रैक्ट करती हैं, all the things are also like bait. ये सब भी क्या है, बेट की तरह है और इंसान इनको टच करना चाहता है। People want to touch them, तो इन चीज़ों को टच करना चाहता है, और जो पूरी दुनिया का जो Rattrap है वो इनके ऊपर क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। इंसान भी इसी प्रकार इस दुनिया में फंस जाता है। ठीक है, तो ये आइडिया उसके मन में आया था। ठीक है, इनको, अ, बता देता हूँ इंग्लिश में इसका जो, अ, दिया हुआ है, हमने खुद बनाया था ये वाला, तो आप भी ऐसे ही सेकंड फॉर्म लगाते जाओगे ना, आसानी से आपके सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। इसका फर्स्ट पार्ट जरूर देखना, ओके, उसमें मैंने अच्छे से बताया कि आप कैसे कैसे सेंटेंस बना सकते हो। He got the idea, उसको आइडिया आया था that the whole world was only a big rat trap, कि पूरी दुनिया क्या है, एक बड़ा चूहादानी है। It sets बेट, इसके अंदर बेट लगा रहता है, चारा लगा रहता है। फॉर पीपल, लोगों के लिए। Exactly as the rattrap offered cheese in pork, जिस प्रकार से एक Rattrap के अंदर लगा रहता है चारा, चीज़ या तो मांस का टुकड़ा या चीज़ यानी पनीर एंड पोर्क और मांस का टुकड़ा लगा रहता है। It offered riches and joys, इसी प्रकार इस दुनिया में भी रिचेज, अमीरी, जॉयज, मस्ती की चीज़ें, शेल्टर, फूड, हीट, क्लोथिंग, सब कुछ लगी पड़ी हैं बेट के चक, बेट की तरह, एक चारे की तरह। It closed ऑन the person, उस इंसान के ऊपर बंद हो जाती है, who let himself be tempted to touch the bait, जो कि इस चारे को टच करना चाहता है उसके ऊपर ये दुनिया का जो Rattrap है वो बंद हो जाता है। Then everything came to an end, और इसी प्रकार पूरी दुनिया का अंत आ जाता है। ठीक है, उस ज़िंदगी का, उस इंसान की ज़िंदगी का अंत आ जाता है। Why did the peddler think of the world as a rat trap? जो पेडलर है वो क्यों सोचता है कि जो पूरी दुनिया है वो एक Rattrap की तरह है? What became his cherished pastime, और उसके लिए खुशी का टाइम था, वो इस चीज़ को एंजॉय कर रहा था, उसे मस्ती आ रही थी, खुश, खुशी महसूस हो रही थी कि हाँ ये पूरी दुनिया भी एक Rattrap है, लोग इसमें फंस जाते हैं। अब लोगों की बुरी हालत देखकर वो खुद खुश क्यों हो रहा था? क्यों हो रहा था? क्योंकि जो लोग हैं उन्होंने भी उसके साथ बुरा बर्ताव किया है। एक्चुअली Rattrap सेलर बुरा इंसान नहीं था, लेकिन लोगों ने इसे बुरा बना दिया था, क्योंकि हर एक इंसान इसके साथ इसकी गरीबी देखकर इसके साथ बुरा बर्ताव करते थे। ठीक है, <coughs> तो इसका अच्छा टाइम क्यों था ये, इस समय में चेरिस्ड क्यों हो रहा था? चेरिस्ड मतलब खुश क्यों हो रहा था? The world had never been kind to the peddler, जो वर्ल्ड है वो कभी भी पेडलर के लिए काइंड नहीं हुआ, दयालु नहीं हुआ। So he got unusual joy to think ill of the world, तो जब दुनिया के बारे में इल सोच रहा था ना, इल मतलब बुरा सोचना। His pastime was to think of the people he knew, उसने जो जिन लोगों को जानता था, who had let themselves be caught in the dangerous snare, अक्सर लोग डेंजरस स्नेयर में, खतरनाक जाल में फंस जाते हैं, ऑफ the world, इस दुनिया के, एंड ऑफ अदर्स, और दुनिया जो बाकी लोग हैं वो, who were still circling around the bait, और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो अभी भी, अब भी क्या कर रहे हैं, सर्कलिंग अराउंड the bait, चारे के चारों ओर घूम रहे हैं और कभी ना कभी वो भी उसे टच करेंगे और वो भी इस दुनिया के Rattrap में फंस जाएंगे। इन सभी चीज़ों को क्या सोचकर क्या कर रहा था वो, he was getting happy, वो खुश हो रहा था। Why he got happy? Because nobody treated him in a good manner, किसी भी इंसान ने उसके साथ अच्छे तरीके से बर्ताव नहीं किया था, तो वो उनका बुरा सोच के वो भी हो रहा था, खुश हो रहा था, right. The world had never been kind to the peddler, क्योंकि पूरी दुनिया है वो भी कभी उसके लिए दयालु नहीं बनी थी। क्वेश्चन है, what hospitality did the peddler with Rattrap receive from the old crofter? Old crofter से उसे किस प्रकार की आवभगत मिली थी? सारी चीज़ें आपको पता है कैसे मिली थी। He allowed him to live at home, उसने अपने घर पे उसे रहने के लिए, अपनी कॉटेज में रहने के लिए अलाउ कर दिया था। Secondly he offered him porridge, उसने क्या किया था, उसे दलिया दिया था, ठीक है। He talked to him whole night, उसने, उसने उसके साथ पूरी रात बातें की थी, ठीक है। He spent a good time with him, उसने अच्छा समय उसके साथ बिताया था। He gave him his cigar, उसने सिगार भी दिया था जिसमें उसने उन्हें पाइप जो था पिया था, यानी स्मोक किया था उन दोनों ने। तो काफ़ी चीज़ें उसके साथ की थी। And even he played cards with him, उसके साथ उसने कार्ड्स खेले थे, ताश खेले थे। तो ये सारी चीज़ें आप इसके अंदर बता दोगे। उसने टोबैको दिया, अपना पाइप दिया, सपर खिलाया, पोरिज खिलाया, पोरिज मतलब दलिया खिलाया, ठीक है। देखिए तो कैसे उसने हॉस्पिटैलिटी की थी क्रॉफ्टर ने उसकी। The old crofter served the peddler hot porridge, गरम गरम उसने दलिया दिया उसे, फॉर सपर, शाम के खाने के रूप में, and gave him a tobacco for his pipe, और तंबाकू दिया था पाइप के लिए, यानी पाइप मतलब सिगार के लिए। He entertained his guest by playing cards with him, उसके साथ उसने ताश खेलकर उसकी मदद की, उसको एंटरटेन किया। He also informed him about his prosperous past life, और अपनी पूरी जो प्रोस्पेरस पास्ट लाइफ है उसके बारे में भी उसको उसने बताया। And how he How his cow supported him in his old age now, और किस प्रकार उसकी जो गाय है उसकी मदद कर रही है उसके बुढ़ापे में, ये सारी बातें उसने बताई। He showed him even thirty kroners, ठीक है, उसने अपने जो थर्टी क्रोनर्स है वो भी दिखाए थे। ये उसने इस प्रकार से उसने क्या किया था, उसका जो आवभगत थी, उसका जो हॉस्पिटैलिटी थी वो की थी, किसकी, पैडलर की। क्वेश्चन है the old man was just as generous with his confidences, कि जो ओल्ड आदमी था वो क्या था, बहुत ही जेनरस था, दयालु था, खुलकर वो बता देता अपने कॉन्फिडेंसेस के बारे में, अपने राज के बारे में। As with his porridge and tobacco, और इतना दयालु था कि उसने अपना जो दलिया था और टोबैको वो भी उसको शेयर किया। What personal information did he impart to his guest, और कौन सी उसने पर्सनल जो इन्फॉर्मेशन थी वो अपनी दी उस गेस्ट के सामने। The old man told his guest that in his days prosperity he had been a crofter at a Ramsjö iron works. उसने बताया कि कैसे वो रामशो आयरन वर्क्स में काम करता था। Then he worked on the land, और कैसे उसने ज़मीन पे बाद में काम किया। Now he was unable to do physical labour, वो फिजिकल लेबर ज़्यादा कर नहीं पाता। His cow supported him now, और वो गाय से अपना सपोर्ट कर रहा है, यानी गाँव ही जो उसकी गाय है वो उसकी मदद करती है उसको सर्वाइव करने में अब, यानी गाय का दूध बेचकर वो क्या करता है, अपनी ज़िंदगी चला रहा है। He supplied her milk to the creamery every day, और अपने जो दूध है वो बेचकर गाय का वो क्या करता है, क्रीमरी को भेजता है। यानी क्रीमरी वो शॉप जहाँ पर दूध वगैरह जो डेयरी होती है वहाँ पे <clears throat> उसे क्रीमरी कहा जाता है, ठीक है, वहाँ पर बेचकर अपना दूध वो अपना सर्वाइव कर लेता है। Last month he had received thirty kroner in payment, और लास्ट मंथ उसने कितने कमा लिए थे, तीस क्रोनर जो थे वो कमाए थे। ये सारी बातें वो उसको बता देता है। Where had the old man put his money, जो ओल्ड आदमी उसने पैसे कहाँ रखे हुए थे। Why did he hold it up before the eyes of the guest and what did he do later on, उसने कहाँ कैसे उसको दिखाया, ठीक है, क्यों दिखाया उसने और क्या उसने उसके बाद किया। The man had put his money in a leather pouch, उसने एक लेदर पाउच में रख रखी थी पैसे। Which hung on a nail, जो एक नेल पर, कील पर टंगे हुए थे। इन द विंडो फ्रेम, जो विंडो का फ्रेम था उसके कॉर्नर पर टंगा हुआ था। He picked out three wrinkled ten kroner bills for his guest, उसने तीन क्रोनर निकाल कर दिखाई। To see as he has seemed sceptical, ठीक है, उसे लगा था कि हाँ इसे यकीन नहीं होगा शायद, तो उसको श्योर करने के लिए उसने क्या किया तो निकाल कर उसे दिखाए। Then he stuffed them back into the pouch, बाद में उन्होंने क्या किया, स्टफ कर दिया, स्टफ मतलब वापस ठूस देना या रख देना। Then stuffed them back into the pouch, और पाउच में वापस उसने रख दिया था। The next day both man got up in good season, दोनों के दोनों उठे एक अच्छे सीजन में, यानी वाई और क्यों, why are the man and what did they do after getting up, और क्या उन्होंने किया उसके बाद, ठीक है ना, और कौन थे वो लोग, ये सभी चीज़ पूछी गई है। तो अच्छे सीज़न में उठे, अच्छे समय, अच्छे अच्छे सीज़न में उठने का मतलब क्या है, एक अच्छे तरीके से उठना। और कौन थे वो, and what did they do after getting up, उठने के बाद उन्होंने क्या किया। The two man are the old crofter, दोनों लोग कौन थे, ओल्ड क्रॉफ्टर था एंड his guest, और उसका गेस्ट था द पैडलर, जो कि पैडलर था, एक राहगीर था, विद the Rattrap, जो चूहेदानी बेचता था। The crofter was in hurry, जो क्रॉफ्टर था वो जल्दी में था, क्यों था, टू मिल्क his cow, क्योंकि उसने क्या करना था, जो अपनी गाय है उसका दूध निकालना था।
His guest did not want to stay in bed, और जो गेस्ट था वो भी नहीं रहना चाहता था बेड पर। When the host had risen, जो कि जो होस्ट है वो हैड राइजन, वो उठ चुका है, यानी जब घर का मालिक उठ चुका और तब तक जी जो मेहमान है वो घर पे जगता रहेगा, सॉरी लेटा रहेगा तो वो अच्छा नहीं रहेगा, तो इसलिए क्या करता है वो भी उसके साथ उठ जाता है। They left cottage at the same time, दोनों जो कुटिया है घर उसको एक साथ एक समय सेम टाइम पर छोड़ देते हैं। The crofter locked the door, जो क्रॉफ्टर ने दरवाज़ा लॉक कर दिया। And put the key in his pocket, और जो चाबी थी उसने क्या कर लिया, उसे अपनी जेब में रख लिया। The peddler bade him good bye, और उसके बाद जो पेडलर है उसने क्या किया, उसे गुड बाय किया। एंड थैंक्ड हिम, उसको धन्यवाद किया। Then each went his own way, और दोनों के दोनों वहाँ से वेंट हो गए, वेंट मतलब चले गए अपने अपने रास्ते। Why did Rattrap peddler return, जो पेडलर था वो वापस क्यों आया था। How did he rob the old crofter, और किस प्रकार उसने जो क्रॉफ्टर उसे लूट लिया था। The rat trap peddler was tempted by the thirty kroners he had seen in the leather pouch of the old crofter. उसने क्या किया था, वो आकर्षित हो गया था, टेम्प्ट हो गया था, लालच में आ गया था उनतीस क्रोनर के नोट्स को देखकर जो कि खिड़की पर टंगे हुए थे। He returned half an hour later, आधे घंटे बाद वो वापस आता है। स्मैश्ड अ विंडो पेन, और जो विंडो पेन है खिड़की का शीशा है उसे तोड़ देता है, स्मैश कर देता है। स्टक इन his hand, और उस हाथ को क्या करता है अपने हाथ से अंदर की तरफ डालता है। And got hold of the pouch, और पाउच को पकड़ लेता है। He took out the money, और पैसे को निकाल लेता है। And thrust it into his own pocket, और उसे अपनी जेब के अंदर क्या कर लेता है, थर्स्ट कर लेता है, ठूस लेता है। Thus he robbed the old crofter, और इस प्रकार से वो क्रॉफ्टर को लूट लेता है। आगे देखिए, how did the peddler feel after robbing the crofter, कि जो पेडलर वो कैसा महसूस करता है क्रॉफ्टर को लूटने के बाद। Why did he discontinue walking on the public highway, और हाईवे पर चलना वो क्यों बंद कर देता है। At the first he felt quite pleased, वो बहुत ही काफ़ी खुश करता है, क्वाइट प्लीज्ड मतलब काफ़ी खुशी महसूस करना, विद स्मार्टनेस कि मैं कितना स्मार्ट हूँ इस चक्कर में। Then he realise, लेकिन बाद में उसे महसूस होता है the danger of being caught by the police, उसको महसूस होता है कि हाँ नहीं तो मुझे अगर मैं इस रास्ते पे चलता रहा पुलिस मुझे पकड़ लेगी। विद the stolen money, इस चुराए हुए पैसे के साथ। ही डिसाइडेड, तो उसने निर्णय किया to discontinue walking on the public highway, कि पब्लिक हाईवे पर नहीं चलता क्योंकि लोग मुझे ढूंढेंगे तो इसी रास्ते पर ढूंढेंगे। And turn off the road, वो अपने रास्ते का जो है उसे बदल लेता है, इन टू the woods, और कहाँ पर चला जाता है, he went to the woods, और जंगल में चला जाता है। Why did Adela plead with her father not to send the vagabond away? जो एडला थी वो वेगाबॉन्ड को आवारा जो व्यक्ति था, ये घूमने जो घुमक्कड़ व्यक्ति था, इसको इसके पिता जब इसे वापस भेजने लगा इसकी आइडेंटिटी जानने के बाद, तो एडला ने प्लेड क्यों किया? प्लेड मतलब इसकी वकालत क्यों की, क्यों उसने कहा कि नहीं हमें इसे भेजना नहीं चाहिए। एडला वॉज काइंड, वो दयालु थी, एंड सिंपैथेटिक, बहुत ही दूसरों की सहानुभूति समझने वाली लेडी थी। She was much pained, उसको बहुत दुख महसूस होता है by the plight of the peddler, उस पैडलर की दुर्दशा को, उसकी हालत को देखकर। प्लाइट मतलब हालत।
Adela requested her father, उसने अपने पिता को रिक्वेस्ट किया to spend a day with them in a peace as respite from the struggle, कि कम से कम इस इंसान को जो कि बेचारा कभी पूरे साल में कभी ढंग से सो भी नहीं पाता, अच्छे से खाना नहीं खा पाता, कम से कम चाहे हमें इसकी रियलिटी हमें इसकी पता लगे, फिर भी हमें इसे अपने घर पे रखना चाहिए। बिकॉज वी प्रोमिस्ड हिम, क्योंकि हमने इसे वादा भी किया था, ठीक है ना, एक अच्छा खाना देने के लिए, अच्छा फूड देने के लिए, अच्छा शेल्टर देने के लिए। So even after knowing his identity, उसकी अच्छी आइडेंटिटी जानने के बाद भी she pleaded her father not to send the vagabond away, कि वेगाबॉन्ड को अब हमें अवे नहीं भेजना चाहिए, दूर नहीं भेजना चाहिए, क्योंकि ये भी एक इंसान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how did peddler feel while walking through the wood. जंगल जंगल में जब वो चल रहा था पैडलर, तो उसे कैसा महसूस होता है? What did he realise, वो क्या महसूस करता है? During the first hours the woods caused him no difficulty. पहले एक घंटे जो एक दो घंटे थे उसमें से कोई डिफिकल्टी नहीं हुई। लेटर इन द डे, जब पूरा दिन में आगे बढ़ता गया, it became worse as it was a big and confusing forest. वो कि बहुत अब बड़ा और कन्फ्यूजिंग फॉरेस्ट था, जिस वजह से वो और भी सिचुएशन क्या हो गई, इट बिकेम वर्स, और भी बुरी हो गई। द पाथ्स ट्विस्टेड, जो ट्विस्ट होता है मुड़ जाना, जो रास्ते थे बार बार मुड़ रहे थे, बैक एंड फोर्थ, कभी आगे कभी पीछे, उसको रास्ते समझ नहीं आ रहे थे वहाँ पे। ही केप्ट ऑन वॉकिंग, वो चलता रहा, but did not come to the end of the wood, और जंगल के एंड तक नहीं पहुँच पाया। ही रियलाइज्ड, उसको महसूस हुआ that he had been walking around in the same part of the forest, कि वो जब से घूम रहा है सिर्फ एक ही जगह पर घूम रहा है फॉरेस्ट के, और इस प्रकार से उसे रियलाइज होता है that then he realised that he also got caught into the rattrap of the world and that's why he thought that his life has come to an end. उसका जो ज़िंदगी ज़िंदगी है वो क्या हो गई है, एंड पर आ गई है, अब उसको कोई नहीं बचा सकता। तो ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस चैप्टर के। आई थिंक आपको सब समझ में आए हैं। अगर कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। फर्स्ट और सेकंड पार्ट में हमने मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन सारे इसके कंप्लीट कर लिए हैं, जो कि एनसीईआरटी के क्वेश्चंस भी हैं और जिससे इस लेसन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो सारे कवर हो चुके हैं। तो लेसन्स को अच्छे से देखिए आप, इसकी हमने समरी की है वो भी अच्छे से देखिए और सभी क्वेश्चन आंसर को अच्छे से करिए, डेफिनेटली आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। Bye bye, thank you, take care.